नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya Times और मैं हूं आपके साथ स्वाति। बेरोजगारों को पटवारी बनाने का झांसा देकर लाखों रुपए की ठगी किए जाने का एक मामला सतना से सामने आया है। यहां ठगी का आरोपी खुद को बीएसएफ का जवान और नेताओं का करीबी बताने वाला एक शख्स है। यह मामला अब थाने तक जा पहुंचा है। जानकारी के मुताबिक खुद को बीएसएफ का जवान और नेताओं का करीबी बताने वाले एक शख्स ने सतना के बेरोजगारों को नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी का शिकार बनाया है। कोठी क्षेत्र के ग्राम मौहार निवासी महीप सिंह नामक इस युवक ने किसी को पटवारी, किसी को शिक्षक और किसी को बैंक में गार्ड बनवाने के नाम पर अपना निशाना बनाया। उसने लोगों से लाखों रुपए की वसूली की और फिर अंगूठा दिखा दिया। हालांकि पैसे देने वालों ने उससे लिखा पढ़ी करा ली थी और बैंक खाते के चेक भी ले लिए थे। ऐसा ही एक मामला सिविल लाइन थाना पहुंचा है। सतना शहर के आदर्श नगर हवाई पट्टी क्षेत्र में रहने वाले पुष्पेंद्र कुमार गौतम ने पुलिस से शिकायत करते हुए बताया है कि महीप सिंह ने उससे पट, पटवारी बनवाने के नाम पर दो लाख रुपए वसूले हैं। उसने उससे फेसबुक मैसेंजर पर मैसेज भेजकर दोस्ती की और फिर खुद को बीएसएफ के जवान और नेताओं का करीबी बताना शुरू कर दिया। उसने नेताओं के साथ अपनी कुछ तस्वीरें भी भेजी। इसी बीच उसने नौकरी लगवाने की बात करते हुए कहा कि वह अपने संपर्कों के जरिए पटवारी, शिक्षक और बैंक गार्ड बनवा सकता है, लेकिन इसके लिए दो लाख रुपए लगेंगे क्योंकि यह रकम मंत्री को देनी पड़ती है। उसने भरोसा दिलाया कि रुपए नहीं डूबेंगे। ये सारी बातें उसने मैसेंजर पर भी लिखी। पुष्पेंद्र ने महीप को रुपए दे दिए, लेकिन बार बार कहने के बाद भी उसकी नौकरी नहीं लगी। महीप उससे किनारा भी करने लगा, बहाने बनाने लगा। पुष्पेंद्र को शक हुआ और उसने जब महीप को भोपाल जाकर तलाशा और रुपए वापस मांगे तो उसने लिख कर दे दिया, जब उसके पास होंगे तब वह रुपए वापस कर देगा, लेकिन रकम अब तक ना मिलने पर शिकायत थाने पहुंच गई। बताया जाता है कि नेताओं की निकटता का दिखावा कर महीप ने शहर के कई अन्य बेरोजगारों को अपना शिकार बनाकर लाखों रुपए की ठगी की। सिविल लाइन पुलिस ने शिकायत लेकर जांच शुरू कर दी है। अभी एफआईआर दर्ज नहीं की गई है। बहुत बहुत धन्यवाद।